नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भालचंद्र। Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे दिनांक 20 जून 2024 का संपूर्ण राशिफल। उससे पहले आज के दिन का जो पंचांग है उसके बारे में चर्चा करेंगे। आज का जो दिन है गुरुवार का है, क्रोधिनाम संवत्सर है, सूर्य का उत्तरायण चल रहा है, ग्रीष्म ऋतु है, ज्येष्ठ महीने के शुक्ल पक्ष की तेरहवीं तिथि है, नक्षत्र अनुराधा है, योग साध्य है। दिन का जो करण है वह तैतिल है और जो रात का करण है वह गर है। आज के दिन का जो गुलिक काल है वह शुरुआत होगा सुबह नौ बजकर पाँच मिनट से लेकर दस बजकर छियालीस मिनट तक और अभिजीत मुहूर्त दोपहर बारह बजकर चार मिनट से लेकर बारह बजकर बावन मिनट तक का होगा। गुलिक काल और अभिजीत मुहूर्त दिन के शुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय आप ले सकते हो। उसी प्रकार आज के दिन का जो राहु काल है वो शुरुआत होगा दोपहर दो बजकर दस मिनट से लेकर तीन बजकर इक्यावन मिनट तक और यमगंड काल प्रातः पाँच बजकर बयालीस मिनट से लेकर सात बजकर तेईस मिनट तक का होगा। राहु काल और यमगंड काल दिन के अशुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। उस प्रकार आज के दिन का जो चंद्रमा है, यह चंद्रमा संपूर्ण दिन वृश्चिक राशि में भ्रमण करेगा। यह चंद्रमा गुरु के साथ प्रतियोग करने जा रहा है। उसी प्रकार आज के दिन रवि और नेपच्यून का केंद्र योग भी होने जा रहा है। यह ग्रह स्थिति सामने रखते हुए बारह राशियों का राशिफल क्या होगा, इस विषय पर अब हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहली राशि है मेष राशि। मेष राशि के अष्टम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के द्वितीय भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। आपके तृतीय भाव में स्थित रवि के साथ आपके व्यय भाव का नेपच्यून केंद्र योग करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। आपको स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होगा। उसी प्रकार आने वाले दो से तीन दिनों में किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम, कमिटमेंट, प्रोमिसेस या फिर डॉक्यूमेंट से रिलेटेड कोई भी काम बिल्कुल भी नहीं करना। आपके जो अंदाज है वो चुभ सकते हैं। आज का जो दिन है आपके लिए अशुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है वृषभ राशि। वृषभ राशि के सप्तम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के राशि में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। आपके द्वितीय भाव में स्थित रवि के साथ आपके लाभ भाव का नेपच्यून केंद्र योग करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए, खास करके अगर आप विवाहित हो तो आपकी जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। उसी प्रकार आने वाले दो से तीन दिनों में आपके इन्वेस्टमेंट या फिर खर्चे के बारे में कोई भी काम बिल्कुल भी नहीं करना। आपके जो अंदाज है वो चूक सकते हैं। आज का जो दिन है आपके लिए मिला जुला साबित होगा।
इसके बाद की जो राशि है वो है मिथुन राशि। मिथुन राशि के षष्ठ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के व्यय भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। आप ही के राशि में स्थित रवि के साथ आपके दशम भाव का जो नेपच्यून है वह केंद्र योग करने जा रहा है। स्वास्थ्य की समस्याएं आज के दिन ज़्यादा आ सकती है, स्ट्रेस टेंशन भी ज़्यादा हो सकते हैं, ध्यान रखिए। उसी प्रकार आने वाले दो से तीन दिनों में किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय किसी भी क्षेत्र से रिलेटेड क्यों न हो, बिल्कुल भी नहीं लेना। स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में भी ध्यान देना आवश्यक होगा। आज का जो दिन है आपके लिए अशुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कर्क राशि। कर्क राशि के पंचम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके लाभ भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। आपके व्यय भाव में स्थित रवि के साथ आपके भाग्य भाव का जो नेपच्यून है वह केंद्रीय करने जा रहा है। अगर आप किसी के रिलेशनशिप में है तो आज का जो दिन है आपके लिए महत्वपूर्ण साबित होगा। अगर आप शेयर मार्केट में ट्रेड करते हैं तो कुछ अच्छे लाभ वगैरह आज के दिन मिलने की संभावना काफ़ी अच्छी बन रही है। आने वाले दो से तीन दिनों में किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण इन्वेस्टमेंट नहीं करना। अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके स्वास्थ्य से रिलेटेड भी प्रॉब्लम छोटे मोटे आ सकते हैं। इसके बाद की जो राशि है वो है सिंह राशि। सिंह राशि के चतुर्थ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके दशम भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। आपके लाभ भाव में स्थित रवि के साथ आपके अष्टम भाव का जो नेपच्यून है वह केंद्र करने जा रहा है। आज का जो दिन है घर के जो लोग हैं उनके साथ आपकी अंडरस्टैंडिंग काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। हालांकि छोटे मोटे बातों को लेकर तकरार हो सकती है, लेकिन घर के जो लोग हैं उनके साथ आपकी जो हारमोनी है वो काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। उसी प्रकार आपके जो मित्र परिवार होंगे उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। फाइनेंस से रिलेटेड किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय आने वाले दो से तीन दिनों में नहीं लेना। इसके बाद की जो राशि है वो है कन्या राशि। कन्या राशि के तृतीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके भाग्य भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। आपके दशम भाव में स्थित रवि के साथ आपके सप्तम भाव का जो नेपच्यून है वह केंद्र करने जा रहा है। आज का जो दिन है घूमना फिरना ज़्यादा हो सकता है, महत्वपूर्ण काम भी आप हाथ में ले सकते हो और वो पूरे होते हुए भी नजर आएंगे। जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय आने वाले दो से तीन दिनों में बिल्कुल भी नहीं लेना। इसके बाद की जो राशि है वो है तुला राशि। तुला राशि के द्वितीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के अष्टम भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। आपके भाग्य भाव में स्थित रवि के साथ आपके षष्ठ भाव का जो नेपच्यून है वो केंद्र योग करने जा रहा है। आज का जो दिन है महत्वपूर्ण होगा, शुभदायी भी साबित होगा। आज के दिन कुछ अच्छे लाभ वगैरह सब मिल सकते हैं, महत्वपूर्ण काम भी आपके हो सकते हैं। उसी प्रकार कोई भी महत्वपूर्ण निर्णय आने वाले दो से तीन दिन में प्रत्यक्ष रूप में नहीं लेना। आपकी जो सोशल इमेज है उससे रिलेटेड भी कुछ बातें आने वाले दो से तीन दिनों में हो सकती हैं, तो थोड़ा सा कॉशियस रहना, अलर्ट रहना आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि में ही चंद्रमा का भ्रमण है और आपके सप्तम भाव में स्थित गुरु के साथ ये चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। आपके अष्टम भाव में स्थित रवि के साथ आपके पंचम भाव का जो नेपच्यून है वो केंद्र योग करने जा रहा है। आज आपको कॉन्फिडेंस एनर्जी लेवल काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। महत्वपूर्ण काम भी आप आज के दिन हो सकते हैं। आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। आने वाले दो से तीन दिनों में आपको स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है धनु राशि। धनु राशि के व्यय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके षष्ठ भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। आपके सप्तम भाव में स्थित रवि के साथ आपके चतुर्थ भाव का जो नेपच्यून है वो केंद्र योग करने जा रहा है। आज का दिन है घूमना फिरना ज़्यादा हो सकता है, स्ट्रेस लेवल थोड़ा बढ़ सकता है। किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय नहीं लेना अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके स्वास्थ्य की समस्याओं का सामना आने वाले दो से तीन दिनों में करना पड़ सकता है। इसके बाद की जो राशि है वो है मकर राशि। मकर राशि के लाभ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके पंचम भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। आपके षष्ठ भाव में स्थित रवि के साथ आपके तृतीय भाव का जो नेपच्यून है वह केंद्र योग करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए, खास करके आज के दिन कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिल सकते हैं। हालांकि आने वाले दो से तीन दिन काफी महत्वपूर्ण साबित होंगे। आपको स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना आवश्यक होगा। स्वास्थ्य की समस्याएं सामने आ सकती है। इसके बाद की जो राशि है वो है कुंभ राशि। कुंभ राशि के दशम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके चतुर्थ भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। आपके पंचम भाव में स्थित रवि के साथ आपके द्वितीय भाव का जो नेपच्यून है वह केंद्रीय करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए और शुभ फलदायी भी साबित होगा। जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड कोई महत्वपूर्ण काम आज के दिन हो सकते हैं। आने वाले दो से तीन दिनों में अगर आप किसी के रिलेशनशिप में है ध्यान रखिए, मिसअंडरस्टैंडिंग होने की संभावना थोड़ी ज़्यादा बन रही है। अगर आप शेयर मार्केट में ट्रेड करते हो तो भी किसी भी प्रकार के बड़े रिस्क नहीं लेना।
इसके बाद की जो राशि है वो है मीन राशि। मीन राशि के भाग्य भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के तृतीय भाव में से गुरु के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। आपके चतुर्थ भाव में स्थित रवि के साथ आप ही के राशि का जो नेपच्यून है वो केंद्र योग करने जा रहा है। काफी अच्छा दिन है आपके लिए और शुभ फलदायी भी साबित होगा। जो काम आप हाथ में लोगे वो पूरे होते हुए नजर आएंगे। आज आपका कॉन्फिडेंस भी काफी अच्छा देखा जाएगा। घर के जो पुरुष वर्ग है उनके स्वास्थ्य के बारे में थोड़ा ध्यान देना आवश्यक है। वास्तु से रिलेटेड किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय आने वाले दो से तीन दिनों में बिल्कुल भी नहीं लेना। तो दोस्तों ये था दिनांक 20 जून 2024 का संपूर्ण राशिफल। आपका राशिफल कैसे लगा, आपने किस प्रकार से अनुभव किया, नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करना। धन्यवाद।